दोस्तों नमस्कार, इलेक्ट्रिकल लर्न यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम हार्मोनिक फिल्टर, जिसे डिट्यून्ड फिल्टर भी कहा जाता है, उसके बारे में बात करने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि हार्मोनिक फिल्टर कहां पर यूज किया जाता है और इसके कनेक्शन कैसे होते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जैसा कि फ्रेंड्स आपको पता ही है कि पावर फैक्टर को इम्प्रूव करने के लिए हम capacitor का यूज करते हैं और यदि capacitor के साथ हम इंडक्टर को जोड़ दें तो इस तरीके से बनता है हार्मोनिक फिल्टर, जिसे डिट्यून्ड फिल्टर भी कहा जाता है। ये जो हार्मोनिक फिल्टर है यह हार्मोनिक को इम्प्रूव करने के साथ साथ हमारे सर्किट के अंदर जो पावर फैक्टर है उसको भी इम्प्रूव करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने 11 केवी का हार्मोनिक फिल्टर बताया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें इनकमिंग सप्लाई फ्यूज के द्वारा आ रही है और फ्यूज में से होती हुई इंडक्टर के अंदर गई है और इंडक्टर में से निकलकर यह सप्लाई हमारे capacitor bank में चली गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं capacitor bank लगाए गए हैं और capacitor bank को डेल्टा में कनेक्ट किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं छह capacitor bank है और छह capacitor bank को लेकर डेल्टा बनाया गया है। जैसा कि पुराने सब स्टेशन के अंदर यदि आप जाएंगे तो हार्मोनिक को इम्प्रूव करने के लिए इंडक्टर को अलग से लगाया जाता है और capacitor को अलग से लगाया जाता है, लेकिन यहाँ पर जो नए सब स्टेशन बन रहे हैं उनके अंदर इंडक्टर और capacitor को एक साथ ही लगा दिया जाता है और इंडक्टर के सीरीज में capacitor लगाए जाते हैं। अब हम थोड़ा सा हार्मोनिक के बारे में समझ लेते हैं कि हार्मोनिक्स क्या होती है और हार्मोनिक्स को इम्प्रूव करना क्यों जरूरी होता है। जैसा कि आपको पता ही है कि हमारी इलेक्ट्रिकल सप्लाई साइनोसोडियल फॉर्म में फ्लो करती है और ये साइनोसोडियल फॉर्म कुछ इस प्रकार से होती है और यदि साइनोसोडियल फॉर्म की जो वेव है वो कुछ इस तरीके से हो जाए तो इसकी वजह से हमारे सर्किट में लगे हुए जो इक्विपमेंट है जैसा मोटर, ट्रांसफार्मर, लाइट्स, ये सारी चीज़ें खराब हो सकती है और इसी को इम्प्रूव करने के लिए हार्मोनिक फिल्टर लगाया जाता है। अब यहाँ पर मैंने हार्मोनिक फिल्टर का सिंगल लाइन डायग्राम बताया है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री फेज की पावर सप्लाई आ रही है और इस थ्री फेज के पैरेलल में हमें तीन इंडक्टर दिख रहे हैं और तीन इंडक्टर के साथ तीन capacitor को डेल्टा में लगाया गया है। हार्मोनिक फिल्टर को हाई केवी की लाइन के साथ और हाई केवी के इक्विपमेंट के साथ लगाया जाता है, जैसा कि 6.6 केवी की लाइन, 11 केवी की लाइन, 33 केवी की लाइन और इससे भी जितने ऊपर के इक्विपमेंट होते हैं, ऊपर की पावर सप्लाई होती है, उनमें इस हार्मोनिक फिल्टर को लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि हार्मोनिक फिल्टर किसे कहते हैं, हार्मोनिक फिल्टर को कहां पर लगाया जाता है और इसका क्या उपयोग है। तो फ्रेंड्स यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इसी तरह के वीडियो चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ताकि सभी को इसका फायदा हो सके। Thank you दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much.